Hello guys, welcome back to our channel. My name is sonamChauhan. तो आज की हमारे क्लास का टॉपिक है वित्तीय प्रशासन एवं बजट, यानी कि फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन एंड बजट। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। हालांकि सारे ही टॉपिक इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि कंसेप्चुअली चीज़ें आपको क्लियर आउट होनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो होती है, ठीक है। लेकिन वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले वीडियो को लाइक शेयर डेफिनेटली कर देना है, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चाहे लाइक शेयर आपको बाद में कर लेना, लेकिन हाँ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना है ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। क्योंकि जब भी हम कोई नई वीडियो डालते हैं तो उसके नोटिफिकेशन जब आप तक आता है तभी आपको पता लगता है, आपको एकदम से नोटिफाई होता है कि हाँ मैम की कोई नई वीडियो ज़रूर आ गई है, ठीक है। तो हर वीडियो के लिए नोटिफिकेशन के लिए ज़रूरी है कि सब्सक्राइब ज़रूर कर लो। अब वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं एक बार आपसे और बात कहना चाहती हूँ कि अगर आपको इसकी पीपीटी फॉर्म में या नोट्स वगैरह में कुछ ऐसा मटेरियल चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। क्योंकि जितनी भी क्लासेज अब तक की हो चुकी हैं वो उनके सारे के सारे नोट्स का जो परफॉर्मा है वो हम सब अपने टेलीग्राम को टेलीग्राम पर जा कर के शेयर कर देते हैं, ठीक है। और अगर कभी-कभी ऐसा होता है कि टेलीग्राम लिंक जो नीचे नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है मैंने, कभी-कभी सीधे क्लिक नहीं हो पाता है, तो sonamChauhan पॉलिटी के नाम से आप अपने टेलीग्राम जो आपका ऐप है वहाँ पर जाकर जैसे सर्च करोगे हमारा चैनल आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम meaning and importance of financial administration, यानी कि वित्तीय प्रशासन के अर्थ और महत्व के बारे में, कि इसकी क्या ज़रूरत पड़ती है, इतनी इंपॉर्टेंस इसकी होती क्यों है। देखिए, प्रशासकीय जो होता है वो इंजन की तरह काम करता है। प्रशासकीय एक इंजन है, और अगर हम उसकी उस इंजन को चलाने वाला क्या है, एक पूरे एडमिनिस्ट्रेटिव को चलाने वाली, वाली चीज़ क्या है, वित्त यानी कि फाइनेंस है, जो एक ईंधन की तरह, एक फ्यूल की तरह काम करता है। तो सभी उद्यम वित्त पर निर्भर करते हैं। संगठन में कार्य संपन्न करने के लिए वित्त एक अभिप्रेरणा, एक इंस्पिरेशन का काम करती है। क्योंकि आप सोच सोच सकते हो आ, कि किसी भी पॉलिसी को हम क्रिएट कर सकते हैं, बना सकते हैं, लेजिस्लेटिव दुनिया भर के कानून बना सकती हैं, उनको एग्जीक्यूट कर सकती है, लेकिन एग्जीक्यूट करने से पहले आपके पास फाइनेंशियल जो बैकग्राउंड है वो स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है। जिस भी स्टेट के पास में पैसा नहीं है तो वो पॉलिसी सिर्फ बना सकता है, उनको एग्जीक्यूट या उनको इम्प्लीमेंट नहीं कर सकता है, क्योंकि एग्जीक्यूटिव फॉर्म इतने बड़े लेवल पर काम करता है, दुनिया भर के कर्मचारी इसमें काम करते हैं। उससे पहले वाले जो लेक्चर है हमने यहाँ पे बताया था कि भाई पचास प्लस यानी कि फिफ्टी प्लस ऐसे डिपार्टमेंट हैं जिनमें बहुत लोग मिलकर के इसको चला रहे हैं, इसको काम कर रहे हैं। तो वो फ्री सर्विस तो बिल्कुल भी नहीं दे रहे होंगे, वो कहीं ना कहीं उनको एक पेमेंट, कहीं ना कहीं उनको एक अलाउंसेस दिए जाते हैं जिनकी वजह से वो अपने काम को सही तरीके से कर पाते हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को सही तरीके से वो निभा पा रहे हैं, ठीक है। सोशल सर्विस एज ए हम कुछ देर के लिए कर सकते हैं, लेकिन लाइफ टाइम तक सोशल सर्विस करना भी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जाता है एक सिंपल लाइफ में। तो वहाँ पर पैसा कितना ज़्यादा ज़रूरी है, तो वित्त प्रशासन बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर महत्व रखता है। प्रत्येक प्रशासनिक कार्य को संपन्न करने के लिए वित्त की आवश्यकता पड़ती है, फाइनेंस की आवश्यकता पड़ती है। कहने का मतलब है, अगर सिंपल भाषा में आपको बताऊं कि भाई पैसे की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है, और इन सभी कार्यक्रमों को जनता तक पहुंचाने के लिए public administration में एक बहुत बड़ा कर्मचारी समूह, बहुत ज़्यादा मतलब जो ग्रुप है वो बहुत सारे लोगों का जो ग्रुप है वो काम करता है। जनसेवा संबंधी कार्य निष्काम भावना के साथ, पूर्ण प्रतिबद्धता के साथ, जो कि अभी मैंने बताया कि कंप्लीट पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ अगर वो काम कर पा रहे हैं तो उन्हें समुचित वेतन भत्ते देने पड़ते हैं, ठीक है, तो वो प्रदान किए जाते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है वित्तीय प्रशासन, वित्त इसलिए ज़रूरी है किसी भी स्टेट के लिए। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि एक अच्छे वित्तीय प्रशासन के तत्व और सिद्धांत कौन-कौन से हो सकते हैं, यानी कि requisite principles of healthy financial administration. जैसे पहला पॉइंट है कि सार्वजनिक धन के आवंटन में सार्वजनिक इच्छा प्रतिबिंबित हो, यानी कि एक अच्छा फाइनेंशियल जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो कौन-कौन से होने चाहिए, वो कौन-कौन से ऐसे थ्योरीज हैं जिनके बेस पर हम बोल सकते हैं कि is a healthy financial administration. तो जो सार्वजनिक धन है यानी कि जो पब्लिक फाइनेंस है उसको डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, उसको लोगों तक बांटने के लिए उनमें क्या इच्छा होनी चाहिए, एक सार्वजनिक इच्छा प्रतिबिंबित होनी चाहिए। वहाँ पर एलोकेट करने के लिए वो चीज़ें दिखनी होनी चाहिए कि हाँ हम पब्लिक के लिए काम कर रहे हैं। दूसरा है वित्तीय प्रशासनिक व्यवस्था सरल और पारदर्शी हो, यानी कि जो फाइनेंशियल जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो सिस्टम है वो बहुत सिंपल होना चाहिए, वो क्लैरिफाई होना चाहिए, उसमें बिल्कुल बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं होने चाहिए कि किसी को कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। जैसे कि नॉर्मली हम बात करते हैं जुडिशरी में, आप देख लो जुडिशरी में अगर किसी को उसको समझना है तो आम आदमी उस लैंग्वेज को तो समझना मतलब उनके लिए तो इम्पॉसिबल ही है, हम और आप नहीं समझ सकते। उस लैंग्वेज को केवल वो समझ सकते जो जुडिशरी में काम कर रहे हैं, जिनका एक्सपीरियंस है, यानी कि जो वकील है, जो जज हैं, सिर्फ वही उस भाषा को समझ पा रहे हैं। आम जो जनमानस है वो उस भाषा को समझता ही नहीं है। तो जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है और बेसिकली अगर हम फाइनेंस एडमिनिस्ट्रेशन की बात करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल और क्लैरिफाई होना चाहिए। तो ये एक सबसे बड़ा सिद्धांत या सबसे बड़ा जो थ्योरीज है वो हम कह सकते हैं, प्रिंसिपल्स कह सकते हैं कि हेल्थी फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन की। इसके बाद थर्ड पॉइंट है प्रशासनिक व्यवस्था के प्रत्येक स्तर पर एक रूपता हो, ठीक है, यानी कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो सिस्टम है उसके हर एक लेवल पर एक यूनिटी, एक मतलब यूनिटी कायम होनी चाहिए, एक एक रूपता कायम होनी चाहिए। इसके बाद फोर्थ पॉइंट है कि वित्तीय प्रशासन वित्तीय संक्रिया संक्रियाओं के लिए पूर्णतः उत्तरदायी हो, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो पूरी होनी चाहिए, एक जवाबदेही आवश्यक होनी चाहिए, ठीक है, कि अगर कुछ क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो उसके प्रति उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो रखे। एंड फिफ्थ फिफ्थ पॉइंट है कि वित्तीय प्रशासन फलोत्पादक हो, यानी कि यह बजट संबंधी जितने भी यहाँ पर आ, काम किए जाते हैं, जो भी परीक्षण होते हैं उन पर सबसे ज़्यादा बल दिया जाता है। उनका मतलब एक तरीके से कि जो भी पॉलिसी, जो भी सिस्टम क्रिएट किया जा रहा है उसमें एक फीडबैक या फिर जो भी हम काम कर रहे हैं उसका एक फल प्राप्त हो, इस लेवल से वहाँ पर काम किया जाता है, ठीक है। तो ये सारे जितने भी हमने यहाँ पे पाँच पॉइंट यहाँ पर आपको बताएं, ये हैं एक हेल्थी फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन की प्रिंसिपल्स।
अब अगर थोड़ा सा बात करें कि जो वित्तीय प्रशासन है वो तीन अंग उसके यहाँ पर देखने को मिलते हैं। एक है फिस्कल पॉलिसी यानी कि वित्तीय नीतियाँ, दूसरा है वित्तीय प्रबंध यानी कि फिस्कल मैनेजमेंट, और थर्ड है वित्तीय उत्तरदायित्व यानी कि फिस्कल अकाउंटेबिलिटी। अब वित्तीय नीति का क्षेत्र क्या होता है, बहुत ज़्यादा टेक्निकल होता है, तकनीकी प्रकार का होता है, और उसमें कर सिद्धांत यानी कि जो टैक्स प्रिंसिपल्स हैं, जो ऋण है यानी कि जो डेप्ट है, जो टैक्स है, इससे जुड़े हुए जो भी मामले हैं वो रखे जाते हैं। दूसरा है वित्तीय प्रबंध यानी कि फिस्कल मैनेजमेंट। अब ये पूरा का पूरा आय व्यय अनुदान, कितना ऑडिटिंग, अकाउंटिंग, इनका सबका जो मैनेजमेंट है वो कहाँ पे होता है, फिस्कल मैनेजमेंट में। थर्ड है वित्तीय दायित्व यानी कि फिस्कल अकाउंटेबिलिटी। अब ये क्या करता है, इन इन संक्रियाओं यानी कि जितना भी ये प्रोसेस, जितने भी एक्टिविटी होती है उनका व्यवस्थापिका के प्रति एक दायित्व पाया जाता है, जिसे लेखा परीक्षण कहते हैं। ठीक है, उनका अकाउंट, उनकी एक अकाउंटेबिलिटी तैयार करना। ठीक है, अब इसके बाद हम बात करेंगे बजट की। तो बजट जो होता है वो बेसिकली इसका जो शब्द है वो अंग्रेजी शब्द बजट की उत्पत्ति फ्रांसीसी भाषा के शब्द बाजते से हुई है। ठीक है, और जिसका अभिप्राय अगर इसका मीनिंग्स निकालते हैं, चमड़े का थैला। तो पहले समय में क्या होता था कि जो भी बजट प्रेजेंट करता था उसके हाथ में एक चमड़े का थैला होता था और बजट के जो भी पेपर्स वगैरह होते थे वो सब उस थैले के अंदर होते थे। लेकिन समय जैसे आगे बढ़ता गया तो आज हम इंडिया में जो हम देखते हैं जो फाइनेंस मिनिस्टर्स होते हैं उनके पास एक रेड टाइप, मतलब रेड मतलब देखने में वो लाल होता है, एक बैग्स होता है, बैग के अंदर वो सारे पेपर्स, वो सारे जितने भी बजट के जो भी होते हैं ना प्रेजेंटेशन के, वो सब उसके अंदर होते हैं। ठीक है, तो वार्षिक आय व्यय के कागजात, भाई पूरा साल भर का जो भी लेखा जोखा होता है, कितना इन्वेस्ट करना है, कितना इनकम हुई है, कितना हमें लगाना है, वो सब उनके सब के कागजात वित्त मंत्री एक चमड़े के थैले में रखकर ही संसद में लाता है। सन सत्रह सौ तिहत्तर में यानी कि 1773 में ब्रिटेन में हाउस ऑफ कॉमन में किसी सदस्य ने व्यंग्यात्मक रूप से कहा था, यानी कि किसी ने ऐसे ही कहा दिया था कि मतलब ऐसे ही किसी ने ये स्टेटमेंट दे दिया था, वहाँ पर बोल दिया था कि वित्त मंत्री ने अपना बजट अब खोला है। तो तब से सरकार ने वार्षिक आय व्यय के प्रस्ताव को, इस पूरे प्रोसेस को बजट कहना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, वैसे नॉर्मली चमड़े का थैला होता था और किसी को इस वर्ड के बारे में भी नहीं पता था, बस ऐसे ही किसी ने बोल दिया कि भाई वित्त मंत्री ने अब अपना बजट खोल दिया है। ठीक है, तो वहीं से तभी से सरकार के वार्षिक आय व्यय के जो भी प्रस्ताव है, जो भी प्रेजेंटेशन है, वो इसी शब्द का प्रयोग वहाँ पर किए जाने लगा। हालाँकि अगर बजट शब्द का प्रयोग की बात करें तो सबसे पहले इंग्लैंड में हुआ, और लेकिन आज यह समस्त देशों की एक भाषाओं में विद्यमान है और समय के साथ साथ बजट शब्द के प्रयोग में अब पर्याप्त परिवर्तन भी आ गया है। हर कंट्री में बजट का अपना अपना प्रोसेस होता है, अपनी अपनी प्रेजेंटेशन होती है। इंडिया में अलग तरीके से, बाकी कंट्री में अलग तरीके से, लेकिन ये बजट वर्ड हर एक कंट्री में अब एक नॉर्मल सा वर्ड ये हो। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं बजट निर्माण के सिद्धांत यानी कि प्रिंसिपल ऑफ बजटिंग। तो यहाँ पर कुछ परंपराएं विशेषताएं, पारंपरिक विशेषताएं हैं सॉरी, और कुछ आधुनिक। तो पारंपरिक विशेषताओं में अगर हम क्लासिकल और ट्रेडिशन की बात करते हैं तो unity, regularity, accuracy, clarity, पब्लिसिटी तो ये और ऑपरेशनल एडवोकेसी, तो ये सारी जितनी भी चीज़ें होती हैं जैसे एकता, नियमितता, यथार्थता, परिशुद्धता, स्पष्टता, प्रचार, है ना, प्रवर्तन संबंधी पर्याप्तता, तो ये सब क्लासिकल और ट्रेडिशनल थ्योरीज के अंतर्गत आती हैं एक बजट को रिप्रेजेंट करने की कि भाई बजट कैसा होना चाहिए, उसमें यूनिटी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि एक बजट बना दिया, दस लोग खड़े हो गए भी हमें तो पसंद ही नहीं आ रहा है, वहाँ पर उसमें यूनिटी होनी चाहिए, ठीक है। रेगुलरिटी होनी चाहिए कि हर साल देखो लाना ही लाना है, ठीक है, इस बेस पर। एक्यूरेसी होनी चाहिए, शुद्धता होनी चाहिए, क्लैरिटी होनी चाहिए ताकि हर एक, एक बड़े से बड़ा आदमी और छोटे से छोटा जनमानस उसको समझ सके, ठीक। प्रचार, पब्लिसिटी ज़्यादा होनी चाहिए। सारे के सारे हमने यहाँ पे पढ़ लिए इसके principle of budgeting. I hope so यहाँ तक की चीज़ें आपकी क्लियर आउट हो चुकी होंगी, लेकिन फिर भी अगर कोई क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट में आप पिन कर सकते हैं, बता सकते हैं, या फिर हमें इंस्टाग्राम पर आप डीएम कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। सो वीडियो पसंद आती है तो इन्फॉर्मेटिव लगती है तो डेफिनेटली लाइक और शेयर तो आपको कर ही देना है। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe and bell icon को प्रेस कर लेना है ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे, ठीक है। और इसकी वन शॉट वीडियो भी हम ज़रूर लाएंगे, एक दो दिन में आज या कल आपको वन शॉट वीडियो भी मिल जाएगी, जो कि एक, एक रिवीजन के लिए काफ़ी बेहतर साधन आपको मिल जाता है वन शॉट वीडियो का, तो जल्दी उसको भी अपलोड कर देंगे। तो फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर डेफिनेटली कर देना। सो मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।